कई साल पहले vivo ने मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस में सरप्राइज दिया था, जहां पे कंपनी ने कुछ इनोवेटिव प्रोडक्ट्स लॉन्च किए थे, जैसे कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर वाले फ़ोन, पॉपअप सेल्फी कैमरा वाले फ़ोन, ये सब phones को कंपनी ने इंट्रोड्यूस किया था और आगे चल के ये एक स्टैंडर्ड फीचर बन गया smartphone इंडस्ट्री में। vivo जो है अपने इनोवेटिव प्रोडक्ट्स को लॉन्च करने के लिए बहुत ही पॉपुलर है और हाल ही में कंपनी ने और एक इनोवेटिव प्रोडक्ट लॉन्च किया है, वो है x50 pro। Company ने दो फ़ोन एक साथ लॉन्च किए हैं, एक x50 और एक x50 pro। और ये जो x50 pro है, इसमें कंपनी ने In-Built Gimbal camera मॉड्यूल में प्लेस कर दिया। वैसे कई लोग इसे जिम्बल के नाम से भी प्रोनाउंस करते हैं। For those who are unaware of what gimbal is, मैं आपको बता दूं कि ये एक स्टेबलाइजिंग सिस्टम है जिस पे आप अपना कैमरा माउंट करके शूट कर सकते हो। और ये जो गिम्बल है वो साइज में काफ़ी बड़ा होता है और गिम्बल का एडवांटेज ये है कि आपका फुटेज जो है, आप जो भी शूट करते हो वो एकदम स्मूथ और स्टेबलाइज्ड आता है। रिसेंटली DJI ने एक गिम्बल कैमरा लॉन्च किया था जो वर्ल्ड का सबसे छोटा गिम्बल कैमरा अवेलेबल है। बट vivo ने तो हद ही कर दी, गिम्बल को ही अपने कैमरा मॉड्यूल में फिट करके smartphone में डाल दिया है और इससे शुरुआत होती है एक नई ट्रेंड जो vivo ने सेट की है। आज का ये जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं इसी पर्टिकुलर फ़ोन की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। x50 pro, ये है इसका बॉक्स। इस बॉक्स को अब हम ओपन करेंगे। इससे पहले कि मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूं, मैं आपको बता दूं कि ये vivo का सबसे पहला 5G फ़ोन है। ये eight G B two fifty six G B variant में आता है और यहाँ मेंशन किया गया है इसके मैन्युफैक्चरर डिटेल्स। ये उत्तर प्रदेश इंडिया में मैन्युफैक्चर किया गया है। इसकी M R P fifty four thousand nine ninety है और बेस्ट प्राइस 49,900। यहाँ आपको मिलता है चमचमाता x50 pro। उसके अलावा आपको बॉक्स में मिलता है एक अच्छे क्वालिटी का ट्रांसपेरेंट बैक कवर। ये इसका सिम इजेक्टर टूल है और वारंटी कम मैनुअल। ये है type C data cable with Vivo flash 2.0 adapter for charging. इसके साथ आपको बहुत ही बढ़िया ईयरफोन मिलता है with extra earbuds and lastly box में आपको ये ईयरफोन जैक एडेप्टर मिलता है। इस फ़ोन में three point five M M jack नहीं दिया है, इसलिए ये एडेप्टर जो है बहुत ही काम की चीज़ है। डिज़ाइन इसका बहुत ही बढ़िया है। फ्रंट और बैक में ग्लास दिया हुआ है और बीच में मेटल फ्रेम है, जिसके कारण ये बहुत ही प्रीमियम लगता है। ये जो इसका मेन कैमरा जो है, जो बड़ा सा कैमरा आपको दिख रहा है, उसके कारण जो है डिज़ाइन भी एकदम यूनिक दिखता है और अलग दिखता है as compare to other smartphones. और ये जो कैमरा है, आप जैसे ही फ़ोन को मूव करोगे तो इसका कैमरा हिलता है, ऐसे लगता है कि कैमरा फ्लोट हो रहा है, क्योंकि इसमें दिया हुआ है गिम्बल सिस्टम कैमरा। ये जो Vivo X50 Pro है, इसका डिस्प्ले जो है 6.56 इंच का है, एमोलेड डिस्प्ले है जो E3 OLED का बना हुआ है। इसमें H D R ten plus का सपोर्ट भी है और इसके अलावा 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया है। ये एक फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है with display resolution of one zero eight zero into two three seven six pixels. इसका जो फ्रंट का पंच होल कैमरा है वो भी बहुत छोटी सी जगह ऑक्यूपाई करता है। ऑलमोस्ट बेजललेस डिजाइन दिया हुआ है विद 3.08 एम थिकनेस। इसमें 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ 180 हर्ट्ज का रिस्पॉन्स रेट भी दिया हुआ है, जिसके कारण जो है फोन बहुत ही स्मूथ चलता है। इसकी बनावट जो है बहुत ही खूबसूरत है और थ्री डी कर्व डिस्प्ले के कारण और भी अच्छा लगता है ये। इसमें कंपनी ने एक ही वेरिएंट लॉन्च किया है, eight G B RAM with two fifty six G B internal memory. और मैं आपको बता दूं कि two fifty six G B is quite good enough, इसलिए इसमें कंपनी ने एडिशनल स्लॉट नहीं दिया हुआ है फॉर द मेमोरी कार्ड। और ये ड्यूअल सिम फोन। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें Qualcomm Snapdragon seven six five G system on chip मिलता है आपको। यहाँ पे आपको out of the box Funtouch OS 10.5 मिलता है बेस्ड ऑन Android 10। इसके वजन को ध्यान में रखते हुए इसकी बैटरी जो है 4315 एम एच की दी हुई है, जो एक दिन आराम से चल जाती है विद नॉर्मल यूज़। और इसका वजन 181.5 ग्राम्स है। इसमें 33 वाट्स का फास्ट चार्ज का सपोर्ट। Vivo X50 Pro में आपको सोनी I M X five nine eight का सेंसर मिलता है कैमरा में विद नाइट मोड 3.0, जिसके कारण इमेजेस जो है बहुत ही शार्प और क्लियर आती है।
टेन भी दिया है।
कैमरा तो इस फ़ोन का बहुत कमाल का है। इसमें आपको 50 एम एम का पोर्ट्रेट कैमरा मिलता है और एक पेरिस्कोप टेलीफोटो कैमरा दिया है जिसमें 5x ऑप्टिकल जूम है और 60x का हाइपर जूम दिया है। कैमरा स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो रियर में आपको मिलता है 48 मेगापिक्सल का primary sensor with aperture 1.6 and gimbal camera system, 8 megapixel का super wide sensor with aperture 2.2, 13 megapixel का सेंसर मिलता है for bokeh mode aperture 2.5 and 8 megapixel का टेलीस्कोपिक लेंस दिया है विद एपर्चर 3.4। सेल्फी कैमरा 32 मेगापिक्सल का है विद एपर्चर 2.5। ज़्यादातर जो अन्य smartphones हैं वो इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन का यूज़ करते हैं। सॉफ्टवेयर के थ्रू डिजिटल क्रॉपिंग करके वो जर्की मूवमेंट्स को निकाल देते हैं वीडियो शूटिंग करते हुए। Vivo X50 Pro gyroscope sensor और गिम्बल सिस्टम जो उसका सस्पेंशन माउंट है उसे यूज़ करता है, जिससे कि आप मूव करते वक्त या वॉक करते वक्त वीडियो शूट करते हो तो आपको शेक फ्री स्टेबलाइज्ड फुटेज मिलता है।
और वाकई में इसके रिजल्ट्स जो हैं बहुत बढ़िया आते हैं।
म्यूज़िक की बात करें तो vivo में हमेशा से म्यूज़िक पे और कैमरा पे ध्यान दिया है कंपनी ने। इसमें आपको A K four three seven seven A का ऑडियो चिप मिलता है।
तो ये है vivo x50 pro का फर्स्ट इंप्रेशन, और फर्स्ट इंप्रेशंस मुझे बहुत अच्छा लगा इस, बट ये रिव्यू वीडियो नहीं है, तो आगे चल के इसमें क्या खामियां हैं और क्या प्रॉब्लम्स आती हैं या नहीं आती हैं वो तो इसको यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा।
जो फ़ोन है कैमरा लवर्स के लिए बनाया हुआ है, क्योंकि इसमें कैमरा क्वालिटी जो है बहुत ही बेहतरीन दे रखी है। साथ में आपको स्टेबलाइज्ड फुटेज के लिए In-Built Gimbal System भी दिया हुआ है। तो मेरे हिसाब से ये एक इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है और एक इनोवेटिव प्रोडक्ट है जो आज तक कोई smartphone में आपको नहीं मिला है। और ये फ़ोन एकदम यूनिक है, डिफरेंट है, आज तक कोई भी कंपनी ने ये चीज़ ट्राई नहीं किया। यदि ये मॉडल सक्सेसफुल रहा तो आने वाले दिनों में शायद बहुत सारे ब्रांड्स इस टेक्नोलॉजी को अपनाएंगे और आपको smartphone में एकदम सिनेमेटोग्राफी जैसे कैमरा मिलना चालू हो जाएगा।